Hello everyone, इस वीडियो में हम समझेंगे evidentiary value of F I R. ये क्वेश्चन काफ़ी जगह पूछा जाता है। तो एफ I R दो प्रकार से यूज किया जाता है, एक होता है सब्सटेंटिव यूज और दूसरा होता है प्रोसीजरल यूज। तो ये माना जाता है कि एफ I R एक सब्सटेंटिव evidence नहीं होता है, पर अगर उन्हें कुछ evidence एक्ट की सेक्शंस के द्वारा रिलेवेंट बना दिया जाता है तो वो एक वाइटल पीस ऑफ evidence बन जाता है। और दूसरी तरफ प्रोसीजरल यूज, तो evidence एक्ट की कुछ सेक्शंस के अंदर उसका लिमिटेड पर्पस से यूज किया जाता है। तो आइए समझते हैं evidence एक्ट के उन सेक्शंस को। सो, ये जो सेक्शंस दिए गए हैं, अगर इन सेक्शंस के अंदर एफ I R को रिलेवेंट बना दिया जाता है तो F I R substantive piece of evidence माना जाता है। तो सबसे पहले समझते हैं सेक्शन सिक्स को। सो सेक्शन सिक्स हमें बात बताता है सेम ट्रांजैक्शन की। सो, इसको हम छोटे से एग्जांपल से समझ लेते हैं कि मुझे अगर ए पर्सन की डेथ कॉज करनी है तो मैंने सबसे पहले शॉप से जाके पॉइजन खरीदा। पॉइजन खरीदने के बाद मैंने उसे खाने में मिलाया और उसके बाद मैंने खाने खाना खिला दिया उस पर्सन को और उसकी डेथ कॉज हो गई। तो ये तीनों एक्ट साथ में इस तरीके से जुड़े हुए हैं कि ये सेम ट्रांजैक्शन कहला रहे हैं। तो इसी तरह अगर एफ I R भी बाकी एक्ट से इस तरीके से जुड़ा हुआ है कि वो सेम ट्रांजैक्शन बन रहा है तो सेक्शन सिक्स के अंदर वो रेलेवेंट हो जाएगा और सब्सटेंशियल पीस ऑफ evidence बन जाएगा। उसके बाद हम समझते हैं सेक्शन एट को, ये किस तरीके से एफ I R को सब्सटेंशियल पीस ऑफ evidence बनाता है। सो सेक्शन एट बोलता है कि विक्टिम, विक्टिम के एजेंट और या तो अक्यूज्ड पर्सन, उसका जो प्रीवियस या सब्सिक्वेंट कंडक्ट होता है वो भी रिलेवेंट होता है। तो मान लीजिए विक्टिम के साथ ऑफेंस कमिट हुआ और उसके तुरंत बाद जाके उसने एफ I R register कर दी, तो एफ I R भी विक्टिम के सब्सिक्वेंट कंडक्ट माना जाएगा और वो सेक्शन एट के अंदर रिलेवेंट बन जाएगा और एफ I R को सब्सटेंशियल पीस ऑफ evidence बना देगा। सो सेक्शन फोर्टीन हमें बताता है कि स्टेट ऑफ माइंड, बॉडी और बॉडली फीलिंग को वो रिलेवेंट बना देता है। सो फॉर एग्जांपल मान लीजिए कि एफ I R register करते समय विक्टिम का जो स्टेट ऑफ माइंड था वो किस प्रकार का था, वो घबराया हुआ था कि फ्रीली बैठ के वो एफ I R लिखवा रहा था, तो ये जो उसका स्टेट ऑफ माइंड है उस समय का, वो भी सेक्शन फोर्टीन के अंदर रिलेवेंट बन जाता है और एफ I R को सब्सटेंशियल पीस ऑफ evidence बना देता है। फिर आता है सेक्शन इक्कीस। इक्कीस बात करता है एडमिशन की। सो एडमिशन अगर कोई पर्सन करता है जो उसके अगेंस्ट है तो वो रिलेवेंट हो जाता है, और अगर वो एडमिशन उसके फेवर में है तो वो इरेलीवेंट होता है। तो एफ I R देते समय मान लीजिए विक्टिम ने कुछ ऐसे स्टेटमेंट्स बोले जो एडमिशन है, तो सेक्शन इक्कीस उसे सब्सटेंशियल पीस ऑफ evidence बना देता है।
फिर मान लीजिए अगर एफ आई आर रजिस्टर करने के बाद इन्फॉर्मेंट की डेथ कॉज हो जाती है, तो section thirty two evidence act के अंदर वो एफ आई आर को as a dying declaration treat किया जाता है। एंड सेम हेल्ड किया गया था K R Reddy versus public prosecutor के केस में, तो आप अपने आंसर्स में इस केस को साइट कर सकते हैं। तो ये हो गए एफ I R के सब्सटेंशियल यूज इन सेक्शंस के अंदर। एंड अब समझते हैं इसका प्रोसीजरल यूज। तो एफ I R use की जा सकती है कोलैबोरेशन के लिए और क्रॉस एग्जामिनेशन के लिए सेक्शन एक सौ सत्तावन एंड एक सौ फ़िफ़्टी, एक सौ पैंतालीस के अंदर। सो, मान लीजिए जो इन्फॉर्मेंट है या विक्टिम है उसने एफ I R में कुछ बात बोली थी और जब केस का ट्रायल चल रहा है तो उस समय उस पुरानी बात का उस फॉर्मर स्टेटमेंट से विपरीत या कॉन्ट्राडिक्टिंग वो बात कह रहा है, तो उस समय एफ I R को यूज किया जा सकता है इन दोनों सेक्शंस के अंदर। फिर थर्ड इसका यूज होता है कि जब एफ I R register होती है और जब केस का ट्रायल चालू होता है तो उसके बीच में एक बहुत लंबा गैप होता है, तो इसलिए किसी भी केस के पार्टी की मेमोरी रिफ्रेश करने के लिए भी एफ I R use की जा सकती है। और लास्टली एफ I R use की जा सकती है विटनेसेस के क्रेडिट को इम्पीच करने के लिए सेक्शन एक सौ पचपन क्लॉज थ्री के अंदर। तो सेक्शन एक सौ पैंतालीस बोलता है cross examination as to previous statement in writing. So ऐसे कौन से प्रीवियस स्टेटमेंट्स हो सकते हैं जो राइटिंग में होते हैं, तो हमारे दिमाग में सबसे पहले आता है एफ I R। तो F I R section एक सौ पैंतालीस के अंदर उसका प्रोसीजरल यूज किया जा सकता है। फिर सेक्शन एक सौ पचपन बात करता है इम्पीचिंग क्रेडिट ऑफ विटनेस। तो इसका क्लॉज थ्री ये बोलता है कि by proof of former statement inconsistent with any part of his evidence which is liable to be contradicted. तो यहाँ पे भी फॉर्मर स्टेटमेंट की बात की जा रही है, तो ये फॉर्मर स्टेटमेंट का भी मतलब होता है एफ I R. फिर बात आती है कोलैबोरेशन की, तो सेक्शन एक सौ सत्तावन की जो हेडिंग है वो बोलती है former statements of witness may be proved to corroborate later testimony as to same fact. तो यहाँ पे भी फॉर्मर स्टेटमेंट की बात हो रही है, तो सेक्शन एक सौ सत्तावन के अंदर भी एफ I R का प्रोसीजरल यूज किया जा सकता है। फिर लास्टली सेक्शन एक सौ उनसठ बताता है रिफ्रेशिंग मेमोरी के बारे में। तो ये बोलता है a witness may while under examination refresh his memory by referring to any writing made by himself. तो यहाँ पे जो वर्ड यूज किया गया है राइटिंग मेड बाय हिमसेल्फ, तो इसके अंदर भी एफ I R included है और F I R section एक सौ उनसठ के अंदर प्रोसीजरल यूज के तौर पे उसका यूज किया जा सकता है। फिर एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है जो एफ I R की एविडेंट्री वैल्यू को या तो बहुत बढ़ा देता है या कम कर देता है। वो होता है कि एफ I R कितने जल्द से जल्द लॉन्च की गई है ऑफेंस कमिट होने के बाद।
सो मान लीजिए आज ऑफेंस कमिट हुआ और ऑफेंस कमिट होने के पंद्रह दिन बाद मैंने एफ I R launch करा, तो माना ही जाता है कि इस फिफ्टीन डेज के लंबे समय में विक्टिम को या इन्फॉर्मेंट को झूठे आरोप लगाना, फॉल्स इम्प्लीकेशन अक्यूज के अगेंस्ट लगाना या कुछ एक अलग तरीके की स्टोरी बनाने का मौका मिल जाता है। इसलिए बोला जाता है कि एफ I R जल्द से जल्द रजिस्टर हो जानी चाहिए और अगर एफ I R launch करने में देरी होती है तो उसे सेटिस्फैक्टरीली एक्सप्लेन करना पड़ता है कि क्यों ऐसी एफ I R launch करने में देरी हुई। और section one hundred and fourteen Indian Evidence Act ये बोलता है कि कोर्ट एक एडवर्स इन्फरेंस, मतलब इन्फॉर्मेंट के अगेंस्ट एक ओपिनियन बना लेगा और आ, उसकी जो एविडेंट्री वैल्यू है इन्फॉर्मेंट की वो गिर जाएगी Courts की नज़रों के सामने, क्योंकि उसने information F I R launch करने में देरी कर दी। सो गाइज, ये थी evidentiary value of F I R. I hope आप सबको समझ में आया होगा और आपको अगर कोई डाउट है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में उसे ज़रूर पूछिए।